नितिश चंदर हमारे साथ है नितिश राहूल गांधी का स्वागत तो जवर्दस हुआ है अब ये बैठक आगे कैसे चलेगी ये थोड़ी देर में पता चलेगा कांगरेस का द़्टर है वहाँ के लिए निकल चुके हैं औरर रास्ते भी ने देख रहा था रास्ते में कि कांगरेस के जो कारकरता है उनके स्वागत के लिए खड़े थे तो राहूल गांधी के स्वागत के लिए लोग खड़े है और जब दफ्टर वहाँ पह Français में कारकरता है वहाँ पर वो लोगों को संबोधित भी करेंगे अपने कारकरताओं को उनसे मिलेंगे भी और उसके बाद सीधे वो उस बैठक में आएंगे जिसका इंतजार सबों को है मेरे ठीक बगल में वो मुख्यमंतरी आवास में आपको दिखा दू हम लोगों को इसके ठीक के पीछ हिस्से में रखा गया है नेताओं की इंट्री इस रास्ते से नहीं होगी नेताओं की इंट्री जो होगी वो उसके आगे वाले हिस्से से होगी और हम इसके पीछे के हिस्से में और यह जो सड़क है इसी रास्ते में मुख्यमंतरी का आवास भी है और ठीक यहां से 100 मिटर क बिल्कुल सटा हुआ है इसके अलाबा कई दूसरी जगह है जहां उन्हें ठेहराए गया है अब थोड़ी देर में वो थारे निता जहां उनको ठेहरा गया है कुछ जो चानक्या होटल में है, कुछ मौरया होटल में है, कुछ सरकिट हाउस में है, कल जब ये सारे निता पहुँचे थे तो कुछ निताओं से नितिश कुमार ने जाकर मुलाकात की, अरविंद केजरिवाल से मुलाकात हुई, ममता बनर्जी से मुलाकात हुई, और सबसे खास बात ये दिखा कि जो कोई भी आ रहा था लालुय आदब से मिलने जरूर जा रहा था लालुय आदब इस कह सकते हैं कारक्रम एक सबसे बड़े चेहरे के तौर पर अभी दिखाई दे रहे हैं जिन से जो कोई भी नेता आया श्टालिन भी पहुंचे उनके घर गए ममता आदब की जो भूमिका रही है वो काफी एहम रही है तो अब देखना ये है कि आखिर इस मिटिंग में क्या कुछ होता है थोड़ी देर में ठीक मेरी बाइत तरब जो मुख्यमंतरी आवास है एक अन्यमार वहां पर ये सारे नेता जुटेंगे और उसके बाद मिटिंग श की हैं और्विंद केजरीवाल वहाँ पर आचुके हैं और्विंद केजरीवाल केसा ही बगवंत मान भी हैं संजय सिंग है राजे सफा के सांसाथ उन्होंने आज जाकर लालो यादव से मुलाकात किये और जिन लोगों को यहां आना है हो सकता है बहुत से लोग पहुंचे हो दिखाई ना दिये हो उनमें उधव ठाकरे शामिल हैं उनके अलावा शरत पवार हैं सीता राम येचुरी हैं अखिलेश यादव को आँ पर आना है वो भी अभी तक दिखाई नहीं दिये हैं फारुक अब्दुल्ला हेमन सोरेन इसके यहां पर आएंगे और महबूबा मुफ्ती भी यहां पर होंगी तो इन तमाम निताओं को आप थोड़ी देर में भी यहां पर देख पाएंगे